नमस्कार, मैं Raju Sajwan एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ Down to Earth की इस विशेष सीरीज में। इस सीरीज में हम आपको बता रहे हैं कि पिछले साल से लगे lockdown की वजह से अलग-अलग क्षेत्रों पर क्या प्रभाव पड़ा। तो आज का विषय है मजदूरों का पलायन। इस पर हम विस्तार से बात करेंगे हमारे साथी संवाददाता Vivek Mishra से। विवेक, आपका स्वागत है। अ, सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि lockdown के अ, कितने दिन बाद मजदूरों ने पलायन शुरू किया और क्यों किया, क्या वजह रही इसकी?
हम सभी जानते हैं कि इस देश में जो बीते वर्ष कोरोना से बचाव के लिए lockdown लगाया गया, वो बेहद डरावना था और काफ़ी लंबा और बड़ा था, जटिल था। अगर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के शब्दों में कहें तो ये सबसे कठोर lockdown अगर दुनिया में कहीं लगाया गया तो भारत में लगाया गया था। अगर lockdown लगाया गया तो इसका मतलब था कि सब कुछ ठहर जाएगा और हमने देखा कि शहरों में जहाँ कल कारखाने चल रहे थे, काम चल रहा था, वो सब ठहर गया और इसका सीधा असर जो पड़ा वो पड़ा प्रवासी श्रमिकों पर। तो हमारे देश में जो सैंतीस फीसदी जनता है वो प्रवासी है और इसमें सबसे बड़ा जो चंक है वो महिलाओं का है। यानी अब हम हमारे जो पते हैं शहरों में ज़्यादातर लोग के जो पते हैं वो कहीं ना कहीं दूर गांव से या किसी कस्बे से आए हुए लोग हैं। अब इसमें एक शब्द जुड़ता है श्रमिक। तो जो हमारे देश में श्रमिकों की स्थिति है वो वो भी समझना ज़रूरी है। तो lockdown का क्योंकि सीधा असर इन दोनों शब्दों पे गया, तो श्रमिक शब्द का अर्थ अगर हम समझें तो हमारे देश में अनौपचारिक श्रम जो है, यानी ऐसा श्रम जो हाथ से किया जाता है, वो बहुत ज़्यादा है। जैसे ही lockdown लगा, ये सारे श्रमिक जो है उनके कामकाज बंद हो गए। तो हमने देखा कि lockdown लगने के यानी 25 मार्च के 2-3 दिन बाद ही दिल्ली के आनंद विहार बस अड्डे पर करीब डेढ़ लाख लोगों की कतारें जुट गईं जो कि अपने घर जाना चाहते थे। तो उनके पास बिल्कुल भी खाने का, फर्स्ट डे से खाने पीने का सामान नहीं था। हम Down to Earth की टीम बाहर निकल रही थी, हम लोग बाहर निकलना शुरू कर चुके थे। तो हमने देखा कि करीब एक लाख से ज़्यादा लोगों को रोज़गार देने वाली एशिया की जो सबसे बड़ी मंडी थी, उस वो उसका जो कामकाज था वो घटकर 50% हो गया, यानी उसकी सप्लाई जो है रुक गई। और जैसे ही अर्थशास्त्र के सिद्धांत के हिसाब से मांग और आपूर्ति प्रभावित होती है, वो श्रमिकों की मांग को भी कम कर देती है। हमारे देश में श्रमिकों की मांग अनौपचारिकता को ज़्यादा बढ़ाती है और जैसे ही मांग आपूर्ति का कनेक्शन टूटा, श्रमिकों की मांग जो है वो बाज़ार में कम हो गई, तो वो खाली बैठे रहे। तो जब हम पहुँचे तो हमने बड़ी भयानक स्थितियाँ वहाँ देखी। आ, किसी तरह का कोई कोविड से बचाव का इंतज़ाम वहाँ नहीं था। श्रमिक भूखे बैठे हुए थे, उनके मकान मालिकों ने उनको घर से बाहर कर दिया था। कई लोगों के पास दो तीन दिन के खाने पीने का इंतज़ाम था और सब लोग ज़्यादातर ये बात कर रहे थे कि वो अब आज नहीं तो कल घर लौट जाएंगे। आ, ये देश का सबसे बड़ा आंतरिक पलायन था भारत पाकिस्तान बंटवारे के बाद, और वो उसके जो पहले सूत्र हैं, जो संकेत हैं, वो मिलना शुरू हो गए थे और बहुत सारे छोटे बच्चे, महिलाएं और पुरुष जो है अपने कांधों पर बोरी बिस्तर रखकर वापस घर को लौटने लगे।
अच्छा, एक चीज़ मैं ये जानना चाहूँगा, हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे, क्या कोई सरकार की तरफ से कोई ऐसा आंकड़ा है कि कितने लोगों ने प्लान किया था?
जी, आ, ये बहुत विवादित मुद्दा बन चुका है और जैसा हम जानते हैं किसी भी महामारी के दरमियान जो आंकड़ों का की बाजीगरी है वो बहुत अहम हो जाती है, क्योंकि अगर आंकड़े सामने ना हों तो हम शायद महामारी के प्रभाव को अच्छे से ठीक से समझ नहीं सकते हैं। लेकिन हम अभी भी ठीक ठीक तरीके से नहीं बता सकते हैं कि कितनी वास्तविक संख्या इस lockdown के दरमियान जो जो कि चार स्टेज में चला और करीब तीन महीने तक रहा, उसमें कितने लोग वापस अपने घर लौट गए। अप्रैल के महीने में सबसे ज़्यादा रोज़गार छीने थे, करीब पचहत्तर फीसदी रोज़गार जो है वो ख़त्म हो गए थे। तो ये एक बात समझ में आती है कि रोज़गार तो तुरंत lockdown के बाद ख़त्म होने लगे थे, तो उनकी बड़ी संख्या लौटी होगी। फिर भी सरकार ने अपने एक आंकड़े में दावा किया है कि करीब एक करोड़ लोग अपने घर को lockdown के दरमियान लौटे। लेकिन चूँकि हमने जब यात्रा की थी उत्तर प्रदेश, आपने उत्तराखंड में यात्रा की, फिर हम बिहार की तरफ भी गए, तो हमने देखा कि करीब वहाँ के जो आंकड़े हम लोगों ने जो जुटाए, Down to Earth ने जो बटोरे, तो उससे पता चलता है कि उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड मिलाकर करीब साठ परसेंट संख्या जो है एक करोड़ की, वो अपने घरों को पहुंची थी। और उसके हमने ज़िलेवार छोटे छोटे आंकड़े भी जुटाए हैं, तो समझ में आता है कि करीब पचास फीसदी जो पलायन हुआ दिल्ली और मुंबई, पंजाब, हरियाणा जैसे महानगरों से, वो करीब उत्तर प्रदेश और बिहार और उत्तराखंड की तरफ लौटा। तो ये कहना कि एक करोड़ लोग ही लौटे थे, पूरी तरह से शायद विश्वसनीय है।
कोई ठोस आंकड़ा हमारे पास नहीं है।
जी।
अच्छा, एक चीज़ अब और भी समझने की है कि जब लोग घरों से बाहर निकले, खासकर प्रवासी बाहर निकले, तो इनको पहले जगह जगह रोकने का प्रयास किया गया, उनके लिए क्वारंटीन सेंटर या जो भी एक कोशिश की गई, लेकिन जब वहाँ नहीं संभले लोग तो फिर उसके बाद उनको जाने के अलग अलग इंतजाम किए गए और इनके लिए राशन की व्यवस्था की गई, खाने पीने की व्यवस्था की गई, कई चीज़ों की व्यवस्था की गई।
जी। जी। जी जी।
तो क्या आप इनके साथ लगातार सफ़र में थे, क्या इनको सुविधाएं पूरी मिल रही थी?
जी।
क्या जो राशन वगैरह की बात होती है, सरकारें बहुत बड़ा दावा करती हैं, क्या ये पूरा राशन इनको मिल पाया?
अदम गोंडवी एक कवि हुए हैं, उनकी दो लाइन है कि तुम्हारी फाइलों में गांव का मौसम गुलाबी है, ये आंकड़े झूठे हैं, ये दावा किताबी है। तो दरअसल lockdown के दरमियान बहुत सारे अनरिपोर्टिंग किस्से हैं, अनरिपोर्टेड किस्से हैं, और उस वक्त लोग अपनी जान बचाने के फिराक में ज़्यादा थे। आ, कुछ लोग जो महामारी से डर रहे थे और कुछ लोग जो भूखे प्यासे थे। एक मई को जब एक बड़ी संख्या निकल चुकी थी, exodus हो चुका था, फिर दबे आवाज़ आने लगी, दबी आवाज़ें आने लगी कारखानों से, श्रमिकों के अड्डों से कि वो वो वापस घर को लौटना चाहते हैं क्योंकि बेकाम हैं, कोई किसी तरह का काम नहीं है। तो एक मई को सरकार ने श्रमिक ट्रेन चलाना शुरू किया था, लेकिन उसके साथ जो सबसे बड़ी समस्या आई कि ट्रेनों के ट्रेनें जो चल रही थी वो पर्याप्त नहीं थी और उनके टिकट बहुत लंबी वेटिंग के बाद मिल रहे थे। तो श्रमिकों को एक बिल्कुल निराशा हो गई कि ये कोई व्यवस्था नहीं है। दूसरी चीज़ थी कि दिल्ली के अंदर रैन बसेरे बनाए गए थे, जो रैन बसेरे थे पहले से, वहाँ पर ठेका दिया गया था कुछ लोगों को जो कि खाना खिलाएं वगैरह। तो जो श्रमिक जा रहे थे उनको जगह जगह रोक के रैन बसेरे में रखा गया, लेकिन वो सात हज़ार आठ हज़ार के आसपास की व्यवस्था थी, तो वो पर्याप्त व्यवस्था नहीं थी जिस जिस हिसाब से लोग सड़क पर निकल रहे थे। तीसरा जो सबसे, जैसे कोई महामारी में हमें दो पक्ष बहुत साफ साफ दिखाई देते हैं, एक मानवीय पक्ष और एक अमानवीय पक्ष। मानवीय पक्ष भी जो हमें दिखा वो ये कि सामान्य लोग जो शहरों के किनारे, गांव के किनारे थे, उन्होंने खाना बना बनाकर सड़कों पर मजदूरों को देना शुरू किया। मैं सड़क पर था तो गर्मी बहुत ज़्यादा थी, मई का वक्त था, टेम्परेचर बहुत बढ़ चुका था, प्यास और भूख की समस्या जो है वो बढ़ती जा रही थी दिन ब दिन। और जो लोग सड़क पर थे उनके सामने सबसे बड़ा संकट ये था कि डिहाइड्रेशन और ख़ासतौर से बच्चे और महिलाएं, उनको किस तरह किसी तरह की समस्या जो हीट स्ट्रोक वगैरह ये सब है उससे बच जाएं। तो जो खाना था वो उनके लिए दवाई का काम कर रहा था वहाँ पर। और अगर वो चीज़ सामान्य लोगों के ज़रिए मदद न की जाती तो हम कह सकते हैं कि बहुत बड़ी संख्या में हम जो पलायन पट्टी है, ख़ासतौर से तराई की तरफ जाने वाली, उत्तर प्रदेश और बिहार की तरफ जाने वाला जो रास्ता है दिल्ली से, उस पर बहुत लाशें पड़ी होती। ये बात कही जा सकती थी क्योंकि बहुत सारे बीमार लोग, बुज़ुर्ग लोग सड़क पर भूखे प्यासे चले जा रहे थे मीलों।
जून में सरकार को ये समझ में आ चुका था कि लोगों को रोकना मुश्किल हो जाएगा और उनको, सरकार को ये भी लग रहा था कि अब शायद भुखमरी से लोग मरेंगे जितना कि कोरोना से नहीं मरेंगे। तो जून में ये lockdown अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई थी।
जी जी जी।
तो अब क्या लगता है आपको कि वो लोग कहाँ हैं, जो गए थे वो कहाँ हैं, क्या वापस आ गए, वहीं रह गए, क्या कर रहे हैं वो?
एक मई को जब श्रमिक स्पेशल ट्रेन शुरू हुई, उसके ठीक बाद दो बड़े हादसे हुए थे। एक बड़ा हादसा औरंगाबाद महाराष्ट्र में हुआ था सात मई को, जिसमें करीब पंद्रह मजदूरों की रेलवे पटरी पर जान चली गई थी। ये इस किस्से ने देश को दहला दिया, क्योंकि भूखे प्यासे मजदूर आराम करने के लिए रुक गए थे और वो ट्रेन के नीचे आकर मर गए। इस हादसे को हम लोग भूल भी नहीं पाए थे कि चार पाँच दिन बाद उन हमें कन्नौज कानपुर के पास एक ट्रक हादसे में करीब 24 मजदूरों के मर जाने की खबर सुनाई दी। वो एक टर्निंग पॉइंट था lockdown में। जैसे ही ये खबर आई लखनऊ से, और चूँकि लोगों का गुस्सा बढ़ रहा था, श्रमिकों का गुस्सा बढ़ रहा था, तो उत्तर प्रदेश सरकार ने अनाउंसमेंट कर दिया कि जो तीसरा lockdown के बाद 16 मई के बाद की जो स्थिति है वो और कड़ी कर दी जाए, किसी को भी पैदल ना चलने दिया जाए, हम बस के इंतज़ाम कर रहे हैं। थोड़ी सी राजनीति हुई उस वक्त और बसों के इंतज़ाम हो नहीं पाए। सड़कों पर लोग लोगों का निकलना जारी रहा, छुप छुपा के, पुलिस से बच के, ट्रकों में, गाड़ियों में, अलग अलग किसी भी तरह से, और काफ़ी कीमत चुकानी पड़ी उनको अपने घर जाने के लिए। मसलन एक एक लाख रुपए देकर ट्रक में बैठना पड़ा एक एक परिवार को, और वो सब पैसे कर्ज के थे और इधर उधर से मंगाए गए पैसे थे, यानी घर जाने की ही कीमत उनके ऊपर कर्ज के तौर पे चढ़ गई थी। तो जब वो गांव पहुँचे तो पहली चीज़ जो हमें नज़र आ रही थी कि गांव पहुंच के आखिर होगा क्या। आ, सरकारें दावा कर रही थी कि वो गांव आने वाले सारे प्रवासी श्रमिकों को क्वारंटीन करेंगी और उन्हें वहाँ पर आ, राशन देंगी और राशन देने के बाद उनको काम देंगी। तो ये जो तीन प्रोसीजर हमने व्यक्तिगत तौर पे अनुभव किया कि क्वारंटीन सेंटर में मजदूरों को ले जाया जा रहा था, एक थर्मल स्क्रीनिंग हो रही थी, आ, थर्मल स्क्रीनिंग के बाद लोगों को जाने की इजाज़त मिल रही थी और कुछ जगहों पे कड़ाई से लोगों को रोक भी लिया जाता था अगर टेम्परेचर उनके ज़्यादा आ रहे थे, सामान्य से ज़्यादा। उसके बाद 25 किलो अनाज दिया जा रहा था। तो ये बात आ, कह सकता हूँ कि जो 25 किलो अनाज की मदद थी, यानी जो बात पहले इकोनॉमिस्ट और सब लोग उठा रहे थे कि हमारे जो अनाज के गोदाम हैं वो खोल दिए जाएं, तो वो जो खोला गया जिसमें ख़ासतौर से दाल की व्यवस्था की गई, तो 80 लाख लोगों को शायद बांटने का दावा है सरकार का, तो वो बटी। आ, उसमें बहुत सारी डिस्पैरिटी थी। गांव में बहुत सारे प्रधान या सरपंच या जो जिम्मेदार लोग थे वो सारे मजदूरों को आ, ये डिलीवरी नहीं कर रहे थे, लेकिन फिर भी एक बड़ा चंक उसको पा रहा था। लेकिन ये 25 किलो अनाज बहुत दिन टिकने वाला नहीं था। जैसे ही नेक्स्ट डे हुई, सुबह हुई, बहुत सारे प्रवासी मजदूरों के सामने संकट था कि उनके कागज़ पत्तर ठीक नहीं थे, तो उन्हें अनाज लेने में दिक्कत हो रही थी। दूसरी जो सबसे बड़ी समस्या आ रही थी कि वहाँ पर मनरेगा जो योजना थी, महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कानून योजना, उसके तहत जो काम मिलना था पक्का रोजगार, उसके भी कागज़ जॉब कार्ड नहीं बने हुए थे।
अच्छा, अब एक मेरा आखिरी सवाल, एक भारत जो है दो, दूसरी वेव में प्रवेश कर रहा है, करीब पचास हज़ार से ज़्यादा रोजाना मामला सामने आ रहे हैं।
जी जी।
कई प्रदेशों में lockdown की स्थिति बन चुकी है, कुछ ने कर दी है।
जी।
क्या लगता है आपको इसका फिर से क्या माइग्रेशन पे जो माइग्रेट लेबर है उस पर क्या असर पड़ने वाला है?
अभी जो माइग्रेंट्स लंबे lockdown के बाद और ख़ासतौर से अनलॉकडाउन के बाद लौट कर शहर में किसी उम्मीद से आए थे कि उन्हें काम मिल जाएगा और उनका जीवन फिर से पटरी पर लौट आएगा, जैसा सरकार भी दावा कर रही थी, लेकिन वैसा कुछ हुआ नहीं। ज़मीन पर क्या हुआ कि अभी जब मज़दूर वापस आए तो जो इंडस्ट्रीज़ थी, ख़ासतौर से जैसे हम जानते हैं कि एग्रीकल्चर के बाद जो दूसरा सबसे बड़ा रोजगार दाता सेक्टर है वो है निर्माण क्षेत्र। तो अभी हम देख रहे हैं कि जो बड़े निर्माण कार्य हैं वो अभी शुरू नहीं हो पाए हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि साल भर के बाद ये जो सामाजिक समस्या आई थी lockdown के समय में कि उनके कोई सामाजिक सुरक्षा नहीं है, वो और बढ़ गई है एक साल के बाद। दूसरा, अभी इंडस्ट्रियल रेवोलाइजेशन रेवोल्यूशन की बात हो रही थी, तो उसमें जो उसमें कहा गया है एक रिपोर्ट में अभी कि उसके जो अनाथ होंगे चौथी औद्योगिक क्रांति के, उससे करीब साढ़े आठ करोड़ नौकरियां चली जाएंगी, यानी स्थितियां और जटिल होने वाली हैं। ये तो कुछ आंकड़ों की बात है, लेकिन जब हम लोगों ने यात्रा की थी तो हमारे साथ जो श्रमिक वापस लौटे थे उनसे हम लोगों ने बात की, तो उनकी स्थितियां साल भर बाद क्या है ये जानने की कोशिश की। तो उसको संक्षेप में अगर कहें तो साल भर पहले जो कर्ज लिया था उन्होंने, अब वो उनके सर पर दो गुना हो चुका है। दूसरा है कि जो महीने में काम के घंटे थे वो घट गए हैं, तो अब उनको आधा आधा ही काम मिल रहा है, और आधा काम का मतलब है आधी पगार, यानी अपने जीवन और भरण पोषण की लड़ाई से और ज़्यादा कठिन स्थितियों में वो चले गए हैं। यदि दोबारा कोरोना का ये संकट खड़ा होता है और lockdown जैसी कोई भी संभावना पनपती है तो मज़दूरों की जो स्थिति हमने साल भर पहले देखी थी वो और ख़तरनाक और डरावनी हो सकती है।
तो इस तरह आपने अभी Vivek Mishra को सुना। हमने अलग-अलग एपिसोड में ये बताया है कि एक पिछले एक साल के lockdown के दौरान किन परिस्थितियों में लोग रहे, अलग-अलग क्षेत्र से हमने जानने की कोशिश की है। हम आप पर छोड़ते हैं कि आप कितना अगले अगर lockdown होता है तो उसको आप किस तरह से देखेंगे, किस तरह से समझेंगे। धन्यवाद।